नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका अपना बिजनेस दोस्त आशीष अग्रवाल और आप सभी देख रहे हैं Franchise Batao. आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि आज मैं आपको एक बहुत ही low cost फ्रेंचाइजी के बारे में बताने वाला हूं और ये फ्रेंचाइजी आपको फोको मॉडल और फोफो मॉडल, मतलब फ्रेंचाइजी ऑन कंपनी ऑपरेटेड और फ्रेंचाइजी ऑन फ्रेंचाइजी ऑपरेटेड दोनों मॉडल पर मिल रही है, वो भी एक ही कॉस्ट में। और ऐसा पहली बार मैं आपको बताने जा रहा हूं इस यूट्यूब चैनल पर, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और साथ ही साथ अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल रंग के बटन को दबा दीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। सो फ्रेंड्स, मैं जिस कंपनी की आपसे बात करने वाला हूं वो कंपनी कलकत्ता की एक बहुत ही फेमस कंपनी है। पांच से ज़्यादा इनके अपने स्टोर्स कलकत्ता में हैं और ये बहुत ही प्रॉफिटेबल रन कर रही है और ये अब फ्रेंचाइजिंग मॉडल पर आई है और ये फ्रेंचाइजिंग मॉडल में आपको फोको मॉडल भी दे रही है और फोफो मॉडल भी दे रही है। मतलब कि आपको एक ऐसा मॉडल दे रही है जिसमें कि आप सिर्फ अपनी जगह दे दीजिए और इन्वेस्टमेंट लगा दीजिए, कंपनी खुद काम करके आपको प्रॉफिट कमा कर देगी। दूसरा मॉडल है दोस्तों, आप अपनी जगह दीजिए, आप खुद से रन करिए और ज़्यादा मुनाफा कमाइए। तो इन दोनों के बारे में आज हम विस्तार से जानेंगे। सबसे पहले इस कंपनी का नाम क्या है दोस्तों, इस कंपनी का नाम है seven by twelve fried ice cream. Seven by twelve fried ice cream Calcutta की एक बहुत ही फेमस कंपनी है जो कि फ्राइड आइसक्रीम के लिए मशहूर है। यहां पर आप लाइव आइसक्रीम बनते हुए देखेंगे जो कि अलग-अलग फ्लेवर्स में होगी। दोस्तों यहां पर जो आपको आइसक्रीम मिलेगी वो आपको सीजनल फ्लेवर्स में मिलेगी, संडेज में भी मिलेगी और साथ ही साथ फ्यूजन्स में भी मिलेगी, मतलब कॉम्बिनेशंस में भी आपको आइसक्रीम मिलेंगी। बहुत सारे अलग-अलग फ्लेवर्स हैं, आपको डिस्क्रिप्शन में कंप्लीट फ्लेवर की एक लिस्ट दे दी जाएगी। दोस्तों आप उस लिंक को क्लिक करके आसानी से इनके सारे फ्लेवर्स के बारे में जान सकते हैं। साथ ही साथ जो इनके फ्लेवर हैं वो सेवेंटी रुपीज से शुरू हो जाते हैं और टू हंड्रेड रुपीज तक के इनके अलग-अलग फ्लेवर्स हैं। और यहां पर जो प्रॉफिट मार्जिन रहता है वो प्रॉफिट मार्जिन बहुत ही ज्यादा रहता है। जैसे कि अगर मैं एक सौ तीस रुपए की एक नॉर्मल कप की बात करूं तो उसमें आपका अगर हम लोग सारे खर्चे मिला दें, जिसमें कि आपका शॉप रेंट भी हो गया, स्टाफ एक्सपेंसेस भी हो गया, इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस भी हो गया, इन सबको मिलाने के बाद जो आपकी नेट कॉस्ट आती है वो कॉस्ट आती है पचपन रुपए से लेकर साठ रुपए। अगर हम अपर एंड पे भी मान लें कि साठ रुपए की कॉस्ट है, उसके बावजूद भी एक कप पर आप आसानी से साठ से सत्तर रुपए अर्न कर लेते हैं। तो ये आपका प्रॉफिट मार्जिन होता है। यहां पर कंपनी दो मॉडल में आपके साथ डील कर रही है। पहला मॉडल है फोफो मॉडल। फोफो मॉडल में आपकी जो इन्वेस्टमेंट आती है वो इन्वेस्टमेंट होती है दो लाख पचास हजार रुपए। दो लाख पचास हजार में कंपनी आपको कंप्लीट मशीनरी देती है। मशीनरी के अलावा आपको जो प्रोडक्ट बनाने के लिए जो भी इंग्रेडिएंट चाहिए होते हैं वो इंग्रेडिएंट वन टाइम आपको मिलते हैं, आपका साइनेज बोर्ड मिलता है, आपका फ्रंट काउंटर मिलता है और इसके अलावा बहुत सारी चीजें कंपनी आपको देती है। दोस्तों यहां पर आपका कंप्लीट सेटअप स्टार्ट हो जाता है बड़ी आसानी से और आप ढाई लाख रुपए लगाने के बाद आप आसानी से इस बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। दोस्तों इसके लिए जो आपको स्पेस चाहिए वो अस्सी स्क्वायर फीट से लेकर दो सौ स्क्वायर फीट तक का स्पेस काफी रहता है। जैसे कि आपने मॉल्स में देखा होगा, एयरपोर्ट्स में देखा होगा या फिर अलग अलग मल्टीप्लेक्सेस और मार्केट्स में आपने देखा होगा आइसक्रीम पार्लर्स होते हैं, वो बहुत छोटी छोटी जगह में भी ओपन होते हैं। तो अगर आपके पास 80 100 150 स्क्वायर फीट की जगह है तो भी आप इस ice cream parlour को आसानी से ओपन कर सकते हैं। और फ्राइड आइसक्रीम का जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत तेजी से बढ़ता हुआ कॉन्सेप्ट है। लोग अपने सामने बनती हुई आइसक्रीम को देखकर खाना बड़ा पसंद करते हैं। इस दोस्तों इसलिए कॉन्सेप्ट बहुत तेजी से फल फूल रहा है और इसमें प्रॉफिट मार्जिन बहुत ज्यादा लोगों को आ रहा है। तो आप भी इस बिजनेस को अपने शहर में स्टार्ट कर सकते हैं। पूरी इंडिया में हर जगह seven by twelve fried ice cream अपने काउंटर खोलने की तैयारी में है। और अभी जो आपको ऑफर दे रही है कंपनी, ये ऑफर आपको दोबारा कभी नहीं मिलने वाला है, क्योंकि इस पैंडेमिक सिचुएशन के टाइम में इन्होंने अपनी जो ऑफर्स हैं, अपने जो कॉस्ट है वो इतनी मिनिमाइज कर दी है। दोस्तों एक तरीके से हम बोले तो कंपनी आपसे कोई भी फ्रेंचाइजी फी चार्ज नहीं कर रही है, जो ढाई लाख रुपए आपसे ले रही है, ढाई लाख रुपए में ये आपको कंप्लीट सेटअप दे रही है, मशीनरी दे रही है, इसके अलावा आपको इंग्रेडिएंट्स दे रही है, आपका फ्रंट बोर्ड दे रही है, आपका फ्रंट काउंटर दे रही है, बहुत सारे मटेरियल्स आपको मिलेंगे, कंप्लीट ट्रेनिंग मिलेगी, कंप्लीट आपको स्टाफिंग प्रोसेस मिलेगी, आपको हर तरीके से कंपनी सपोर्ट करती है। तो हम लोग बात कर रहे थे फोफो मॉडल की। तो अब आपने फोफो मॉडल स्टार्ट किया, ढाई लाख रुपए लगाए, आपका बिजनेस शुरू हो गया और मैंने बताया जो आपका प्रॉफिट मार्जिन है एक सौ तीस रुपए का कप बेचते हैं तो साठ से सत्तर रुपए का प्रॉफिट मार्जिन आपको आसानी से आ जाता है। अगेन हम प्रॉफिट को मिनिमाइज ले लेते हैं कि साठ रुपए का आपका प्रॉफिट मार्जिन रहता है, तो साठ रुपए में भी अगर पूरे दिन में अगर आपने सिर्फ सौ कप आइसक्रीम बेच ली, दोस्तों सौ कप आइसक्रीम के बेचना एक बहुत बड़ा कोई जॉब नहीं है, आसानी से आप बेच सकते हैं सौ कप आइसक्रीम। तो सौ कप आइसक्रीम बेचकर आप आसानी से छह हजार रुपए डेली के कमा लेंगे। इस तरीके से अगर हम तीस दिन की कैलकुलेशन करें तो एक लाख अस्सी हजार रुपए महीना आप कमा सकते हैं बाय इन्वेस्टिंग 2.5 लाख रुपीस। तो ये इस बिजनेस की ब्यूटी है कि आप ढाई लाख रुपए लगाएं और दो लाख रुपए महीना कमाएं। This is the beauty of this business FOFO model के अंदर। अब हम लोग दूसरी बात करते हैं फोको मॉडल की। फोको मॉडल से हमारा मतलब होता है फ्रेंचाइजी ऑन्ड कंपनी ऑपरेटेड, जहां पर सारे ऑपरेशंस कंपनी के होते हैं, जहां पर मैक्सिमम खर्चे कंपनी के होते हैं। भले दोस्तों जो आपका एक्सपेंस है वो एक्सपेंस आपका स्टाफिंग का एक्सपेंस हो, आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल का एक्सपेंस हो, आपका कोई मिसलेनियस मेंटेनेंस एक्सपेंस हो, सारे एक्सपेंसेस कंपनी करती है और इन एक्सपेंसेस के बदले आपसे थर्टी परसेंट रेवेन्यू चार्ज कर लेती है। जैसे कि अगर आपकी पूरे महीने में दो लाख की सेल होती है तो दो लाख में से साठ हजार रुपए कंपनी आपसे चार्ज कर लेगी, बाकी सारा आपका ही रहेगा। इसमें आपको रेंट पे करना है, अगर आपकी रेंट पे जगह है या फिर आपकी अपनी जगह है तो आपको रेंट पे नहीं करना है। और इसके अलावा आपको स्टॉक में पेमेंट करनी है, जो तो जो भी आपका स्टॉक में जो भी खर्चा लगा वो आपको पे करना है। तो यहां पर आप फोको मॉडल में भी अगर मैं बोलूं तो आसानी से पंद्रह परसेंट से लेकर पच्चीस परसेंट तक का प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। तो अगेन हम वही वाला एग्जांपल लेकर चलते हैं जहां पर कि आप डेली के सौ कप बेचे थे, मतलब तेरह हजार की सेल डेली कर रहे थे, पूरे महीने में चार लाख की सेल कर रहे थे, तो चार लाख का अगर हम पंद्रह परसेंट से लेकर बीस परसेंट का प्रॉफिट मार्जिन में रखें तो आप फोको मॉडल में भी आसानी से सत्तर हजार से लेकर नब्बे हजार रुपए की इनकम अर्न कर सकते हैं। तो अब ये आपको देखना है कि आप फोफो मॉडल में जाना पसंद करेंगे या फोको मॉडल में जाना पसंद करेंगे।
Company दोनों ही मॉडल आपको अलाउ कर रही है। दोस्तों फोफो मॉडल में ये आपसे 4% की सेल्स के ऊपर रॉयल्टी चार्ज करती है और फोको मॉडल में 30% ऑफ the total sales की आपसे चार्ज करती है, लेकिन यहां पर खर्चे आपके नहीं होते, खर्चे सारे कंपनी करती है। तो ये आपको डिसीजन लेना है कि आप कौन से मॉडल पे जाना पसंद करेंगे। लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको यहां पर बताना चाहूंगा, अगर आप खुद से कोई स्टोर रन कर सकते हैं, आप खुद किसी स्टोर में बैठ सकते हैं, तो फोफो मॉडल सबसे अच्छा मॉडल होता है, क्योंकि जब आपकी कहीं पर पूंजी लगी होती है और साथ साथ आपका टाइम लगा होता है तो वहां पर आप मेहनत करके अपनी सेल्स को बढ़ाने पर ध्यान देते हो और जितनी सेल्स बढ़ती है उतना आपका प्रॉफिट बढ़ता है। अगर आपकी सेल्स 2 लाख की है तो आप आसानी से 70,000 से लेकर लाख रुपए कमा लोगे, और आप खुद मेहनत करोगे अपने बिजनेस के लिए तो आप 2 लाख की सेल्स को 5 लाख की सेल्स में आसानी से पहुंचा लोगे within a period of 5 month to 6 month. तो आप जितनी सेल्स अपनी इंक्रीज करोगे उतना आपका प्रॉफिट इंक्रीज होता चला जाएगा। सो, अगर आप मेरी राय माने तो FOFO model is always a better model. लेकिन अगर आपके पास समय नहीं है, आप समय नहीं दे सकते हैं, आपके पास जगह है, आपके पास एक स्पेस है और साथ साथ आप कैपिटल इन्वेस्ट कर सकते हैं, then must opt the FOCO model, franchise owned company operated, जहां पर कंपनी आपको पूरा सपोर्ट दे रही है। So you have the both models. Company के जो फ्लेवर्स हैं बहुत ही ऑसम फ्लेवर्स हैं, आपको हर फ्रूट का फ्लेवर मिलेगा, आपको कॉम्बिनेशन फ्लेवर मिलेंगे। 7/12 ice cream is really great choice for you if you want to start a ice cream parlour business. दोस्तों अगर आपकी कोई भी क्वेरी होती है तो डिस्क्रिप्शन में गूगल फॉर्म दिया गया है, आप उस गूगल फॉर्म को भर सकते हैं। स्क्रीन पर नंबर दिया गया, इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। दोस्तों मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि कॉल्स आप सवेरे 11 बजे से लेकर शाम के 6 बजे तक किया करें, क्योंकि उसके बाद हमारा सारा ऑफिस स्टाफ चला जाता है और आपकी कॉल्स के आंसर नहीं मिल पाएंगे। ये हमें भी बुरा लगेगा और आपको भी बुरा लगेगा। उसके बाद भी अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, आप हमें व्हाट्सएप कर दीजिए और अगले दिन हम आपके सभी कॉल्स का आंसर जरूर देंगे। सो फ्रेंड्स ये था आज का बिजनेस वीडियो आपके लिए। दोस्तों आप भी अगर किसी ऐसे बिजनेस को जानते हो जिसके अंदर कैपेबिलिटी है ग्रो करने की, जो अपनी फ्रेंचाइजी देना चाहता है, तो आप हमें लिखकर भेजिए, आप हमें मेल करें, आप हमें व्हाट्सएप करें, आप हमें कमेंट करें, हम उस वीडियो को प्रमोट करेंगे इसी चैनल पर, जैसे कि आज हमने किया है 7/12 आइसक्रीम को। This is really a wonderful opportunity for all of you. Kolkata के लोगों को बड़ा अच्छा लगेगा क्योंकि आप जानते होंगे आपने कोलकाता में इनके 5-6 आउटलेट जो है वहां पर इनकी आइसक्रीम जरूर टेस्ट की होगी। अगर आपने टेस्ट की है इनकी आइसक्रीम तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं कि इनकी आइसक्रीम की क्वालिटी कैसी है। Thank you friends, I am your business friend Ashish Agarwal and you all are watching Franchise Batao. Do share this video, do like this video and do subscribe the channel. Thank you, thank you once again.